जैसा हमने देखा कि बाइसिकल सेगमेंट में हमें क्या क्या अपॉर्चुनिटीज़ है मैन्युफैक्चरिंग में, बाइसिकल के बाद में जो सेगमेंट आता है वो आता है मोपेड्स का। मोपेड जो है कि जो स्कूटर एंड बाइसिकल इसके बीच वाला जो सेगमेंट है उसमें मोपेड्स ज़्यादा बेची जाती है। तो मोपेड्स का हम लोग देखेंगे तो इंडिया में बहुत बड़ा सेल है और ये कैटेगरी को पसंद किया जाने वाला, क्योंकि इसमें यूटिलिटी जो होती है ना, तो इसलिए बिजनेसेस में एंड जो साइकिल से ज़्यादा डिस्टेंस ट्रैवल करना है तो उसके लिए मोपेड्स यूज़ होते हैं। तो मोपेड्स में हम लोग electric मोपेड्स खुद के लॉन्च कर सकते हैं, जो एग्जिस्टिंग व्हीकल्स है उसको कन्वर्जन किट भी हम लोग सप्लाई कर सकते हैं। तो एक तो दो बिजनेस हम इसमें कर सकते हैं, एक तो कन्वर्जन किट जो एग्जिस्टिंग मोपेड्स है उनके लिए हम लोग डेवलप कर सकते हैं, एंड सेकंड आता है कि जो नए मॉडल्स मोपेड के हम लोग इसमें लॉन्च करते हैं। तो GoGoA1 के साथ में मिलके हम लोग वो मॉडल्स डिज़ाइन करके उसका पूरा मैन्युफैक्चरिंग प्लांट सेटअप करके देने का सपोर्ट हम लोग करते हैं। तो उसमें आपके पास कुछ आइडियाज़ रहेंगे, क्योंकि इस सेगमेंट में काम करते समय हम दो चीज़ों के ऊपर फोकस कर रहे हैं। इंडस्ट्री को ग्रो करने के लिए, इंडस्ट्री को प्रमोट करने के लिए हम लोग काम कर रहे हैं। तो इसमें हम नहीं चाहते कि हमारा ही सिर्फ एक आधा प्रोडक्ट हो और उसका ब्रांड हो और उसके डीलरशिप और लेके लोग मार्केट में जाए। तो हम लोग इंडस्ट्री के लिए काम कर रहे हैं। तो इंडस्ट्री में मैक्सिमम जितने ज़्यादा से ज़्यादा मैन्युफैक्चरर्स इसमें खड़े होंगे, इसमें काम करना शुरू करेंगे, तभी ये इंडस्ट्री ग्रो होगी। जितने ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस इंडस्ट्री में आएंगे तभी इंडस्ट्री ग्रो होगी। और यही थॉट को लेके आज हम लोग ये सपोर्ट करने का काम कर रहे हैं। हम भी अपना बिजनेस कर रहे हैं, इसमें से भी हमारा भी बिजनेस हो रहा है, लेकिन उसके साथ में सोशल वर्क भी हो रहा है और इंडस्ट्री प्रमोशन भी हो रहा है। तो इस मोपेड सेगमेंट में अगर हम लोग देखेंगे तो हमें जो मॉडल डेवलप करने हैं वो OEM and ODM के लेवल पे हम लोग काम करते हैं। OEM में क्या होता है कि आपको जो कंपोनेंट्स आपके पास मोपेड का एक मॉडल डिज़ाइन करना है, उसके कंपोनेंट्स मैन्युफैक्चर करके देने हैं, आप लोग उसको असेंबल करके अपना एक मॉडल अपना ब्रांड लगा के मार्केट में लॉन्च कर सकते हैं। ODM क्या होता है कि आपके पास सिर्फ आइडिया है, आपके पास बाकी उसके लिए सपोर्टिंग कुछ भी नहीं है, तो आप आके वो आइडिया को डिस्कस करते हैं, तो वो मॉडल को आइडिया से लेके प्रैक्टिकल में लाके उसका मैन्युफैक्चरिंग खड़ा प्लांट खड़ा करने तक का पूरा सपोर्ट GoGoA1 करता है। तो मोपेड सेगमेंट में जो लोग काम करने में इंटरेस्टेड हैं तो उनके लिए यहाँ पे अपॉर्चुनिटी है, आप आइए डिस्कस कीजिए और हम लोग आपका खुद के ब्रांड का आप अपना एक फैक्ट्री चालू कर सकते हैं। और इसके बाद में हम लोग देखेंगे कि जैसे बाइसिकल एंड मोपेड हमने देखा, तो अब हम चलते हैं कि इसके नेक्स्ट वाला सेगमेंट स्कूटर का। स्कूटर की बात जब हम कर रहे हैं तो ये जानना जरूरी है क्योंकि सबसे बूमिंग सेगमेंट आज स्कूटर बन गया है। पिछले 10-12 सालों में आप देखेंगे तो मोटरसाइकिल से भी ज़्यादा सेल स्कूटर का होने लगा है, क्योंकि उसका यूटिलिटीज़ एंड जो कंफर्ट स्कूटर में मिलता है वो मोटरसाइकिल से भी ज़्यादा लोगों को पसंद आ रहा है, इसलिए। और आज के डेट में जो स्कूटर का सेल बढ़ा हुआ है और उसमें अभी electric स्कूटर का सेल जो बढ़ा है, एकदम से बूम आ गया मार्केट में, एकदम से डिमांड उसके ज़्यादा बढ़ गई है और electric स्कूटर आप अगर आज की डेट में electric स्कूटर का फैक्ट्री चालू करते हैं तो ये सबसे ज़्यादा समझदारी वाला काम होगा और आप ये बिज़नेस को बहुत ईजीली और बहुत अच्छे लेवल पे सक्सेसफुल कर सकते हैं। गो वन गो ये जानते हुए आज हम लोग अपने सपोर्टिंग मैन्युफैक्चरर्स खड़े कर रहे हैं, आज आप लोगों को ये अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड कर रहे हैं, क्योंकि आज के डेट में अगर आप सोचते हैं या आप चाहते हैं कि आप एक electric स्कूटर का फैक्ट्री चालू करें तो उसके लिए पहली चीज़ तो कंपोनेंट अवेलेबिलिटी, उसका नॉलेज। अगर कोई भी कंपनी के पास में आप जाते हो, आज के डेट में जितनी कंपनियां मार्केट में काम कर रही है तो हर कोई बोलेगा कि आप हमारा मॉडल बेचो, हमारा ब्रांड बेचो या आप डीलरशिप लेके हमारे ब्रांड को ग्रो करो। कोई आज ऐसा नहीं कह रहा है कि आप अपने ब्रांड से बेचो, और हम आपको अपॉर्चुनिटी ये दे रहे हैं कि आप अपने ब्रांड से स्कूटर तैयार करके अपने ब्रांड से मार्केट में लॉन्च करो। आज आपके पास इस इंडस्ट्री का नॉलेज नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो तो हम शेयर कर ही रहे हैं। आज कंपोनेंट्स कौन से सिलेक्ट करने हैं, कंपोनेंट अवेलेबिलिटी कैसे रखनी है, आपके फैक्ट्री सेटअप कैसे करना है, आपके टीम को ट्रेनिंग्स देने हैं, then component की क्वालिटीज़ मेंटेन करना है, आपके ब्रांड को बढ़ाना है, ब्रांड का प्रमोशन करना है, then market में आपका ब्रांड को एस्टेब्लिश करना है। ये पूरा सपोर्ट हम लोग गो वन गो के माध्यम से दे रहे हैं। और यहाँ पे सबसे बड़ा एडवांटेज जो हमें हो रहा है, क्योंकि आज के डेट में अगर स्कूटर इंडस्ट्री में देखा जाए तो electric स्कूटर के लिए लगने वाले कंपोनेंट ज़्यादातर चाइना से ही इंपोर्ट हो रहा है। लेकिन एडवांटेज ये हो रहा है कि वहाँ पे जो कंपोनेंट्स बनते हैं तो वहाँ पे जो फैक्ट्री या कंपोनेंट्स बना रही है तो वो उनके हिसाब से या चाइनीज़ मार्केट के रिक्वायरमेंट के हिसाब से बना रही है। इंडिया में एक बात हमें यहाँ पे ध्यान में रखना ज़रूरी है, क्योंकि हमारे यहाँ का एनवायरनमेंट अलग है, यहाँ की यूज़र की मेंटालिटी अलग है एंड यहाँ का रोड कंडीशन अलग है। तो इस कंडीशन में बहुत सारी कंपनी, आपके इसके पहले भी देखा होगा कि electric स्कूटर के बहुत सारे ब्रांड्स लॉन्च हुए, कुछ बंद हो गए, कुछ लोग ठीक से काम नहीं कर पा रहे हैं। इसके पीछे का रीज़न यही है कि इसमें टेक्निकली वर्क होना ज़रूरी है, इसमें क्वालिटी मेंटेन होना ज़रूरी है। और जैसे लास्ट वीडियो में भी हमने आपको बताया था कि हमने 2016 में चाइना में अपना खुद का 100% ओनरशिप कंपनी चालू किया हुआ है, Yongqian Shinde electric vehicle company limited. तो उस कंपनी के माध्यम से, और हम बखूबी जानते हैं कि इंडियन मार्केट का एग्जैक्ट रिक्वायरमेंट क्या है, यहाँ पे यूज़र की मेंटालिटी क्या है। सिंपल सा एग्जांपल लेते हैं कि आज एक टू व्हीलर जो 2 सीट के लिए बना हुआ है, लेकिन नॉर्मली आपको वहाँ पे 3 सीट, 4 सीट या ओवरलोडिंग या फिर उसमें दूध के केटल लगे हुए हैं, तो ओवरलोडिंग ये प्रॉब्लम हमारे यहाँ पे ज़्यादा है। वहाँ पे जो मार्केट में प्रोडक्ट बन रहे हैं तो वहाँ पे अगर 2 सीट के लिए व्हीकल बनाए तो वो 2 सीट पे यूज़ करेंगे। रोड कंडीशन जो वहाँ पे है तो वो एकदम प्लेन रोड्स है, अपने यहाँ पे प्लेन कम खड्डे ज़्यादा है।
Then terrain जो अलग अलग है हमारे यहाँ पे। तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए गो वन गो जो प्रोडक्ट डेवलप करता है तो वो इंडियन मार्केट में, इंडियन रोड कंडीशन में और इंडियन यूज़र के मेंटालिटी को मैच करके हम लोग प्रोडक्ट डेवलप करते हैं। तो जो भी कंपोनेंट आपको यहाँ पे मिलेंगे वो इंडियन मार्केट को सूट होने वाले। सेकंड थिंग, जब हम लोग कोई भी प्रोडक्ट इंपोर्ट करते हैं तो उसके सर्विस के बारे में मैन्युफैक्चरर दूसरे कंट्री से हमें सपोर्ट नहीं कर सकता है, लेकिन यहाँ पे हम लोग इंडियन कंपनी होने के वजह से आपको भले ही प्रोडक्ट हम लोग डिलीवर चाइना में करें, भले इंडिया में करें, लेकिन उसका after sale service and warranty हम लोग यहाँ पे प्रोवाइड कर सकते हैं। ये सबसे बड़ा स्ट्रॉन्ग पॉइंट आज गो वन गो के साथ में काम करने का हमें मिल रहा है। सेकेंड थिंग, नॉलेज जो शेयर किया जाता है कि आपके स्टाफ को ट्रेन करना, आज डे वन से ही हम आपको विंग्स दे रहे हैं कि आप खुद का ब्रांड डेवलप करो। कल हमने अगर अच्छी सर्विस नहीं दी या हमने अगर अच्छे प्राइस पे आपको कंपोनेंट्स नहीं प्रोवाइड किए, अगर हमने आपको अगर अच्छे क्वालिटी के कंपोनेंट्स नहीं दिए, तो आज से ही आप फ्री हो, आपको विंग्स आज से ही दिए क्योंकि आपका खुद का ब्रांड है। अगर हम हमारे क्वालिटी पे, हमारे सर्विस पे हम लोग कॉन्फिडेंट है और ये हमेशा आपको मिलती रहेगी, क्योंकि ये थोड़ा सा रिस्की काम हम लोग कर रहे हैं कि आपको खुद का ब्रांड डेवलप करने के लिए लगा रहे हैं, लेकिन हमें भरोसा है हमारे खुद के ऊपर कि हम वही क्वालिटी, वही सर्विस और वही प्राइजेस आपको लॉन्ग टर्म के लिए मेंटेन करके रख सकते हैं। इसीलिए ये रिस्क आज हम लोग उठा रहे हैं। तो electric स्कूटर में जब हमें काम करना है तो electric स्कूटर में काम करते समय आज की डेट में डिफरेंट डिफरेंट मॉडल्स जो आज electric स्कूटर में है तो वो हम लोग लॉन्च कर सकते हैं। उसके लिए आपको 100% CKD material चाहिए तो वो हम लोग प्रोवाइड कर सकते हैं। आप असेंबल्ड करो, अपने ब्रांड से मार्केट में लॉन्च करो। सेकेंड थिंग, उसके लिए आज जो कैटेगरीज में दो कैटेगरीज electric स्कूटर में आती हैं। एक तो आती है बिलो 250 what के, जो बिलो 25 का स्पीड रहेगा, without number plate and without licence वाली कैटेगरी। ये कैटेगरी में हम लोग काम कर सकते हैं। बिलो 25 के स्पीड वाले व्हीकल्स हम लोग ये लॉन्च कर सकते हैं। उसका भी सेगमेंट बहुत बड़ा है, उसका भी डिमांड बहुत बड़ा है आज के डेट में। दूसरा सेगमेंट आता है कि जो नंबर प्लेट वाला हाई स्पीड मॉडल्स में, उसमें technically perfect and quality models हम लोग लॉन्च कर सकते हैं। उसके लिए गो वन गो पूरा सपोर्ट करेगा। Then उसके जो अप्रूवल्स एंड CMVR approvals लेने हैं उसके लिए डॉक्यूमेंटेशन करना, उसमें सपोर्ट करना, टेक्निकलिटीज का सपोर्ट करना, ये चीज़ों के लिए हम लोग का आपके साथ में है। सेकंड, आपका जो असेंबली लाइन लगेगा तो उस असेंबली लाइन में आपको आपके टॉप स्टाफ को ट्रेन करना है, उस टीम को ट्रेन करना है, वो प्रॉपर क्वालिटी इस चीज़ का नॉलेज आप मार्केट में लेने जाएंगे तो कोई शेयर नहीं कर रहा है। एंड दूसरी चीज़, अगर आपको ये नॉलेज लेना है तो बहुत सारा टाइम एंड पैसा वेस्ट करना पड़ेगा खुद एक्सपेरिमेंट करने जाएंगे तो। लेकिन जो हमने पिछले 7-8 सालों में नॉलेज गैदर किया है उसका यूटिलाइजेशन हम लोग कर सकते हैं और अपना खुद का ब्रांड सेट कर सकते हैं। तो दोनों सेगमेंट में, स्कूटर में non registered category and registered category, ये दोनों सेगमेंट में अच्छे क्वालिटी में हम लोग काम कर सकते हैं और आपके ब्रांड को मार्केट में एक इस्टेब्लिश होने के लिए पूरा सपोर्ट GoOneGo आपको कर सकता है। जैसे असेंबली लाइन पे काम करने वाले लोगों को ट्रेन करना है, सुपरवाइजर्स को ट्रेन करना है, then आपके मार्केटिंग टीम को ट्रेन करना है, सेल्स टीम को ट्रेन करना है, आपके ब्रांड का प्रमोशन करना है, तो इन सब चीज़ों में GoOneGo आपको सपोर्ट करता है। तो आपका ब्रांड, आपका मार्केट एक इस्टेब्लिश मार्केट बन जाएगा, क्योंकि और ज़रूरी है ये आपका खुद का ब्रांड होना ज़रूरी है, क्योंकि जो सर्विसेज आज आप लोगों को देना चाहते हैं, जो क्वालिटी आज आप लोगों को देना चाहते हैं, या फिर जो प्राइस रेंज आप लोगों को देना चाहते हैं, उसके लिए आप दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट नहीं रहेंगे, खुद का डिसीजन खुद ले सकते हैं। खुद का ब्रांड है तो हम लोग अपने डिसीजन से काम कर सकते हैं। आज के डेट में बहुत सारे लोगों ने सपोज उनका कैपेसिटीज बढ़ा है, लेकिन दूसरे कोई कंपनी का डीलरशिप लेके रखा है, तो आज के डेट में कंपनी के ब्रांड से ज़्यादा वो डीलर का गुडविल से लोकल मार्केट में माल बेचा जाता है। और लोकल मार्केट में माल बेचने के बाद में अगर वो डीलर से ज़्यादा कैपेसिटी वाला या ज़्यादा फाइनेंशियल स्ट्रेंथ वाला कंपनी को दूसरा कोई डीलर मिल जाता है, तो कुछ दिनों बाद जब हमने ये ग्रुप बेसिक से पूरा मार्केट ग्रो किया है, तो उसके बाद में वो सडनली मार्केट हमारे हाथ से वो या वो ब्रांड हमारे हाथ से छूट जाता है। सेकंड थिंग कि जो सर्विसेज हम देना चाहते हैं कस्टमर को, हम तो सेटिस्फाइड रखना चाहते हैं, लेकिन कंपनी उनसे माल शायद जल्दी नहीं पहुंचता है, कंपोनेंट्स नहीं मिलता है, उसका अवेलेबिलिटी। आज का ही एग्जांपल ले लो कि आज के डेट में जितना डिमांड है स्कूटर्स का, उतना मटेरियल अवेलेबल नहीं हो रहा है। तो वो हिसाब से जो मटेरियल टाइम पे अवेलेबल रखना या कस्टमर को अच्छी सर्विस देना, जब हमारा खुद का ब्रांड है, खुद का डिसीजन है, तो हम लोग एक बहुत अच्छे लेवल से कर सकते हैं। तो इसीलिए जो आप डिसीजन लेंगे तो वो सोच समझ के और अपने अच्छे के लिए लेंगे। और ब्रांड है तो एक अटैचमेंट है, अटैचमेंट है तो सर्विस बढ़ेगी, क्वालिटी बढ़ेगी, ये दोनों चीज़ें हो जाएगी। लोकल में स्पेयर पार्ट सब आपके पास अवेलेबल रहेंगे तो कस्टमर सेटिस्फाइड रहेगा, कस्टमर सेटिस्फाइड रहेगा तो ये बिजनेस और जल्दी ग्रो होते रहेगा। अब हमने देखा कि electric स्कूटर में नए मॉडल्स लॉन्च करने में क्या अपॉर्चुनिटी है। उसी तरह से जो एग्जिस्टिंग स्कूटर्स मार्केट में है, जो ऑलरेडी रोड पे है, तो उन स्कूटर्स के लिए भी हम लोग टेक्निकली परफेक्ट और अप्रूव्ड कन्वर्जन किट्स तैयार कर सकते हैं, क्योंकि जो वो टेक्नोलॉजीज, वो नॉलेज, वो मैन्युफैक्चरिंग सेटअप पूरा GoOneGo के पास है। बस आपके पास आइडिया, कंसेप्ट को डिजाइन करके आप जो भी मॉडल के लिए, electric स्कूटर के लिए किट डेवलप करना चाहते हैं, वो पूरा किट डेवलप करके मैन्युफैक्चरिंग करके देने का काम GoOneGo करेगा। उस किट को मार्केट में लॉन्च करने का काम आप कर सकते हैं। वो पर्टिकुलर मॉडल्स का अथॉरिटी आपको मिल जाएगा, या फिर आप अपना मैन्युफैक्चरिंग सेटअप डाल सकते हैं, या फिर आपको उस किट का सिर्फ डिस्ट्रीब्यूशन में काम करना है तो वो तरीके का काम कर सकते हैं। उसमें भी अप्रूवल्स एंड टेस्टिंग, ये सब चीज़ें हम लोग करके आपके साथ में मिलके काम, हम लोग मिलके साथ में काम कर सकते हैं। तो ये भी स्कूटर में बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी है। स्कूटर में जो डेवलप कर सकते हैं हम लोग, तो वो जो पुराने स्कूटर्स है उनको इंजन निकाल के इलेक्ट्रिकली कन्वर्ट कर सकते हैं, या फिर जो नए स्कूटर्स है या फिर अच्छे कंडीशन में स्कूटर्स है उनको फ्रंट व्हील में हम लोग मोटर डेवलप करके उसको फ्रंट व्हील में हाइब्रिड कन्वर्जन कर सकते हैं। इसका और एक एडवांटेज हमें ये मिल जाएगा कि हाइब्रिड कन्वर्जन में रेंज का लिमिटेशन निकल जाता है। जब तक बैटरी है आप बैटरी पे चलाइए, बैटरी खत्म हो गया आप पेट्रोल पे ऑन करके चला सकते हैं। तो ये कंबाइंड सिस्टम भी हम लोग डेवलप कर सकते हैं। इसमें दोनों एट ए टाइम भी यूज़ किया जा सकता है। तो ये टेक्नोलॉजीज एंड सिस्टम्स हमने डेवलप किए हुए हैं। अगर आप इस सेगमेंट में काम करने में इंटरेस्टेड है तो आइए डिस्कस कीजिए, हम लोग स्कूटर कन्वर्जन किट में भी काम कर सकते हैं। तो दोनों ऑप्शंस आपके लिए खुले हैं। अब हम बात करेंगे कि मोटरसाइकिल सेगमेंट में हमारे लिए क्या अपॉर्चुनिटीज़ है और उसमें हम लोग कैसे काम कर सकते हैं।